कटिहार जिले के कोड़ा प्रखंड शेत्र के मधूरा मोती चौक के समीब इस्थानिय ग्रामीडों ने चचरी पुल पर ज्यादा पैसे लेने के खिलाफ सड़क पर टायार जला कर प्रदशन किया। कोड़ा और बरारी को जोड़ने वाली इस सड़क पर पुल नहीं होने से लोग चचरी पुल से गुजर कर नदी पार करते हैं। पहले यहाँ पर लोहे का पुल था लेकिन नए पुल निर्माण से पहले बिना डायवर्जन बनाए ही ठेकिदार ने इस पुल को हटा दिया। ग्रामीरों ने बताया कि इस जगह पर गाउं के कुछ लोग चचरी पुल बनाकर अवैध वसूली करते हैं। इस्थानिय ग्रामीर मुहमद रब्बानी बताते हैं कि जिन लोगों ने चचरी पुल बनाया है वे मनमानी करते हैं और अनाब शनाब पैसा मांगते हैं। के मेर्ट पुल बना हुआ था जो कि वो पुल था लुहा का पूल बना हुआ था और पूल बांब करसको तोर दिया और जो आने जाने आदमी को दिकत हो रहा है कि वो पसब्री स्थान करते हुर महारा और सो थिकतार से हैं कि मैंग यह हैं पुल को ममनना चाहिए और यह लगभाग या पुल बनाने में सल तक लग जाएंगे तो उसको ठीकेदार को चाहिए कि वो आगे से उसके अगल बगल से कोई डाइवरेशन चाहिए रास्ता चाहिए ताकि आदमी को आना जाना में तकलिफ ना हो अब या निया उखिटी पना हुआ जाना है हम लोग महिनत के और अध्याव में यह चेशाव के आएफ पैस दे रहा है क्या मांग हम रास्ता चाहिए ठीके दार को यह समझ में नहीं है कि हम जो पूल तोड़े रहे हैं उसको क्या गए तहीं नहीं है रास्ता नहीं कि बाड़ा आ जाएगा अभी बाड़ का मोसम है यह नहीं देखा वो पूल तोड़ दिया है कि यह दोरा पूल तोड़ा बना है कि यह पूल तोड़ दिया गया बिना बनाएं जी बेगर डैवर्सन बना थोड़ दिया गया है और इसमें लोग का पैसा जए है जो चाछीरी बनाया है जो लोग उसका फैसा है उसलों किया जाता है यह आदमी से ुरुकिव्टी न यह जाता है जो फैसल जा रहे हैं आज जो लोग मटर स हराहिए one मेरा मेरा है एज हैं कि मेरा भी मेरा प्रमक को भी मधअ लग पास करनेंगे उलों का जहन्ता नहीं है अचेज्ड़ नहीं है, तो कर वाएंड नने जाहें, नहीं होके नहीं इस है, लोग कर रहा है पूरी तरह से कर रहा है पूरी तरह से कर वहना चाहिए आदमी को चलने में दिक्कत हो रहा है ग्रामीनों का कहना है कि पुराने पूल को तो रहा है तोड़े जाने से पहले ठेकेदार को डायवर्जन का निर्मार करना चाहिए था लेकिन ठेकेदार ने ऐसा नहीं किया इस वजह से लोगों को परिशानी हो रही है मौके पर पहुची पुलिस ने ग्रामीरों को शांत करने की कोशिश की लेकिन ग्रामीर नहीं माने पुलिस ने चचरीपुल बनाने वालों से बाइक सवार से 15 रुपे और पैदल यादरी से 5 रुपे लेने के लिए कहा इसके बाद भी लोगों का घुस्सा ठंडा नहीं हुआ लोगों ने बताया कि वे अवेध वसूली पर रोक लगाने के लिए प्राधर्शन कर रहे थे लेकिन पुलिस ने सिर्फ रुपे कम करवा दिये लोगों ने जिला प्रशासन से इस अवैद वसूली पर रोक लगाने की मांगी लोगों ने कहा कि अगर इस पर रोक नहीं लगी तो वे उग्र आंदोलन करेंगे है यह प्र यह से पाइबढ़ आने पाइदाल चलता तो भी 20 लैंद चलता है जलता है पाइशा लेते ही लोग जघ्रा कार जब जाता है जब औल्षा प्रणे मंशन् hours9्ति और तरीका से वह सुली कर रहा है लोग पूल में जाने से जो भी यह से पाइदाल चलता है तो भी उससे पैसा उठा रहा है और वह तो टेंपू जा रहा है टेंपू का भी 50 रफ करके लेता है उस लोग पैसा किसी से बोलता है तो बोलता है जोड़ी है जाने दो ले ले रहा है लेने दो हम लोग ऐसी कर रहा है जो ठीका दरा आवे और उसको साइड से कोनों पबलिक को बेवस्ता करे और बसकोनों बात नहीं है क्या मार्क साड़क है दुर्गापूर और सुखासन और रक्सी के बीच जाने वाला मधुरा जोडने वाला रस्ता है पुलवा जो तोड़ा गया है उसके लिए ड्राइबर्शन ठीकदर जो है नहीं बनाया गया है अभी बहुत कश्ट से जा रहा है पैसा सबसे तसूली कर र सब्सक्राइबर्शन होना चाहिए और नहीं तो ठीकदार आके यहां जवाब दे नहीं देगा तो हम लोग आनसन पर बैठे रहेंगे जी जाम किया हुआ है यह है मधूरा पंचायद है पूल जहां बंदा था वो पढ़ता है बरारी परखन और रक्सी के बीच पढ़ता है परखन को जोडता है जी तो क्या इन पर कारवाई होना चाहिए इन लोगों को पर अभी ड्राइबर्शन फिलाल बनाया हूँ आदमी को चलने बुलने के लिए सब्सक्राइब पर मार्चायद नहीं है नहीं है तो छोड़ दीज़े किसे इकसे का पास नहीं है गरीबाद में खटके आते हैं पैसा नहीं मिला हमिलों का लेवर मिस्ट्री चलता बोला ने तु पैटल जाओ नो तरसे घूम के जाओ अभी पैसा दो तब तुमको जाने मिलेगा इसी तेरे सरा आने का विश्टे का जाने के विश्ट हमां 400 का दिन मजदुरी करते हैं सार 40 र जबर्ष्टी करके इस तरह कर तक हम लोगों से उठा जा रहा है सर अब लोगों का डैवरेशन पन जाए हम लोग गड़ीबाद में अपने खटने जाते है राद्मिल का रस्ता है यहां लाखों हजारों आदमी चलते हैं सर हम लोग हम लोग यहीं चाहते हैं सर सरकार से जा जाए हम लोगों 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